जैहिन दोस्तों स्वागत आपका आपके इटिशनर पर दोस्तों बात कर लेते हैं यूपी पुलिस साथ हजाद दोस्तों चोवालिस कॉंस्टिवल भरती का जो री एक्जाम में वो कब होने बाला है और कितनी पाँलियों में होने वाला है कि आ उसके लिए नियम बनाएगी हैं उसके बारे हम बात कर लेते हैं दोस्तों तो जैसा कि आफ देख रहे हैं नई गाइड लाइन के तहत नहीं मिल रहे केंद्र ग्यारा पालियों में करानी होगी परिच्छा दोस्तों जो परिच्छा कराने के लिए जो नए नियम बनाए थे उनके तहट जो कैंदर उन्हें चाहिए वो कैंदर उन्हें नहीं मिल पा रहे हैं उसके बज़े से लगवा 11 पालियों में आपकी परिच्छा होने वाली है जैसा कि पिछली वार आपकी दो दिन में दो दो पाली यानि चार पालीयों में होई थी लेकिन आपकी वार परिच्छा केंदर कम होने के वज़े से इस परिच्छा को 14 पालीयों में कराने जा रहे हैं भरती बोड बात कर लेते हैं संपूर जानकारी के वारे में दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं दोबारा होने वाली पुलिस भरती को लेकर नई समस्या खड़ी हो गई है नए मानक के अनुसार प्रियाप्त संक्या में परिच्छा केंद्र ही नहीं मिल पा रहे हैं यहां सिर्फ 54 केंद्र ही मिल पाए हैं जबकि विगत दिनों हुई परिच्छा जिलों के 126 केंद्रों पहुई थी यही इस्तिती रही तो जिलों में पुलिस भरती के लिए 11 पालियों में परिच्छा करानी पड़ेगी दोस्तों उनने का है कि जो परिच्छा कराने के लिए जो केंद्र बनाए गए हैं उनके मानक के अनुसार वो केंद्र कम पड़ रहे हैं क्योंकि कुल 54 केंद्र उन्हें मिल रहे हैं पिछली वार 126 केंद्र मिले थे अपकी बार 54 केंद्र मिल रहे हैं उसके बज़े से बहुत दिक्कत होने वाली है अब परिच्छा को लगभग 11 पालियों में कराना होगा तब जाकर के परिच्छा पूरी हो ही है तो उसमें आपके लग 11 पालियों में परिच्छा होने की संभावना है अगे बात कर लेते हैं पुलिस भरती परिच्छा सत्रे और अठारे फरवरी को कुल चार पालियों में होई थी दोस्तों सत्रे अठारे फरवरी में दो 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 पालियों में दो दिन होई थी तो चार पालियों में पेशली बार हो गई थी हर पाली में कुल 126 केंद्रों पर 79,744 अभ्यारती पंजी करते जब 126 आपके परिच्छा केंद्र बने गई तो प्रिटेक परिच्छा केंद्र पर लगभग 70,000 यानि कि लगभग 2,88,976 अभ्यारती पंजी करते प्रिटेक सेंटर पर प्रिटेक केंद्र पर पेपल लीक होने की बज़े से बह परिच्छा निरस्ट कर दी गई थी जब परिच्छा को निरस्ट कर दिया गया था अब उसे दुबारा कराने की कवाया सुरू हो गई है इसी के तहत भ ले गई है और वो सूची चली भी गई है उनके पास कि यहां इन जगों पर पेपर कराना है क्योंकि आपकी बार जो पेपर होगा वो बड़े-बड़े कॉलिजों में होने बाला है जो बेदाक कॉलिज होंगे महां पर एग्जाम आपका होगा जिन पर दाग लगा है या ज गाइडलाइन के अनुसार केंद्र ही नहीं मिल पा रहे हैं जिला परसासन परसासन की ओर से अभी 5160 संस्ताओं की सूची भेजी गई है दोस्तों जो परिच्छा केंद्र बनाए गई है उनकी जो सूची मांगी गई है वो सूची अभी तक 5160 की सूची भेजी गई है जिनमें एक पारी में 19,644 अभ्यारती परिच्छा दे सकते हैं दोस्तों जो परिच्छा केंद्र उन्होंने भेजी सूची बना करके वहाँ पर 19,644 अभ्यारती ही परिच्छा दे सकते हैं इनके अलाबा ब्रस्पतिवार को MNN I.T प्रुफेस्टर राजिद्र शिंग रज्यू भहिया विश्ज्विद्दाले तथा उत्तर परदेश राजस्री डंडन मुक्त विश्विद्दाले ने भी परिच्छा कराने की सैमती दे दिये दोस्तो इन प्रोफेस्टर जो बिस्विदाल लेके हैं इनोंने भी परिच्छा कराने की अनुमती दे दी है यहां भी आपके एक्जाम होने बाला है आगे बात कर लेते हैं इन केंदरों पर किरमस है 1400, 600 और 500 अभ्यारती परिच्छा में बैठ सकेंगे इस तरह एक पाली में 22,244 अभ्यारती परिच्छा में सामिल हो सकेंगे दोस्तो अगर 11 पालीों परिच्छा होनी है तो लगबग 22,000 अभ्यारतीयों को एक पाली में बैठ नहुगा तब जाकर परिच्छा कबर होगी तो अगर पूरी तरह से परिच्छा केंद्र मिल जाते हैं तो अब भ्यारतियों की परिच्छा देने की जो चमताय वो बढ़ सकती है लेकिन फिलाल 11 पालियों में ये परिच्छा जा सकती है क्योंकि परिच्छा देने के लिए जो परिच्छा केंद्र है जहां पर अभ्यारति को बैठना होगा वो जगए बहुत कम है तो थोड़े थोड़े अभ्यारतियों को ले करके परिच्छा करानी होगी आगे बात करते हैं जिला पिटसासन इलाबाद विस्विधाले के भी संपर्क में है वहां से सेमती मिल जाती है तो तो भी एक पाली में अधिक्तम 25,000 अभ्यारति परिच्छा दे सकेंगे इस तरह से 278,966 अभ्यारतियों के लिए 4 के बजाए 11 पालियों में परिच्छा आज इस के बज़े से परिच्छा कई पालियों में बढ़ सकती है लेकिन अभी फिलाल 11 पालियों में उनका जो सोचिये वो बनाए गई है, 11 पालियों में परिच्छा वो कराएंगे ताकि परिच्छा आपकी बढ़िया हो और किसी पिरिकार की दांदलेबाजी नहों अगर जा Un जारतियों को बैठा देंगे तो काफी दिक्कत हो जाएगी इस वज़े से उन्हें कई पालियों में परिच्छा करानी पड़ेगी तो दोस्तो अगर आप चाहते हैं यूपी पुलिस सम्मंदि सभी छोटी-छोटी सूचना आपको समय से मिलती रहे तो आपको माल चैनल को सब स्क्राइब कर दें वे लाइकों को दबा दें ताकि सभी सूचना आपको समय से मिलती रहे तो इस वीडियो में इतना ही मिलते नेक्स वीडियो में थैंक्यू धन्यवाद